नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news। 12 मई को उत्तर प्रदेश के सुल्तानपुर में मतदान होने हैं और फिलहाल इस खास प्रोग्राम में हम आपसे यूपी के सुल्तानपुर पर ही चर्चा करने वाले हैं। गोमती तट पर स्थित सुल्तानपुर आज से पहले चर्चा में भले ही बहुत ज्यादा ना आया हो, भले ही लोकसभा चुनाव 2019 से पहले सुल्तानपुर पर, सुल्तानपुर के विकास पर किसी की नजर ना गई हो, लेकिन जब से यहाँ भारतीय जनता पार्टी ने maneka gandhi को टिकट दिया और maneka gandhi के खिलाफ कांग्रेस पार्टी ने संजय सिंह को टिकट दिया, उसके बाद से सुल्तानपुर चर्चा का विषय बना हुआ है और 12 मई को सुल्तानपुर में मतदान होने हैं। छठे चरण के दरमियान सुल्तानपुर में वोटिंग होगी और इन सब के बीच में इस खास प्रोग्राम में सुल्तानपुर की राजनीति पर हम आपसे चर्चा करने वाले हैं। शुरुआत करेंगे maneka gandhi वर्सेस डॉक्टर संजय सिंह की राजनीति से। maneka gandhi हालांकि साल 2014 के लोकसभा चुनाव में पीलीभीत से न सिर्फ लड़ी हैं बल्कि पीलीभीत से जीती भी हैं। सुल्तानपुर के इतिहास से अगर आपको रूबरू करवाते चले तो एक वक्त पर यह भी कांग्रेस का गढ़ ही माना जाता था। लंबे वक्त पर, लंबे वक्त तक सुल्तानपुर की सत्ता कांग्रेस पार्टी के हाथ में रही है। उसके बाद सुल्तानपुर का मिजाज बदला, सुल्तानपुर की सत्ता सपा के पास भी गई, बसपा के पास भी गई। सुल्तानपुर की सत्ता पर लगातार तीन चुनावों तक भारतीय जनता पार्टी ने भी राज किया है और इन सबके बीच में लोकसभा चुनाव 2014 में ये सत्ता भारतीय जनता पार्टी के खाते में गई, लेकिन 2019 का मिजाज काफी बदला हुआ है। 2019 को लेकर सुल्तानपुर की जनता क्या कहती है वो आपको बताएंगे। यहाँ पर maneka gandhi के बेटे varun gandhi कुछ बयान देकर गए हैं। उन बयानों से उन्होंने अपनी मां maneka gandhi ने जो मुस्लिमों पर राजनीति की उसको नई दिशा देने की कोशिश की। हालांकि अब सुल्तानपुर की जनता कहती है जब बेटे ने विकास नहीं किया तो मां क्या करेगी। सुल्तानपुर की जनता कहती है, सुल्तानपुर की जनता का एक हिस्सा ऐसा है जो ये कहता है कि varun gandhi ने सुल्तानपुर के विकास को 2014 में यहां से चुनाव जीतकर रोक दिया। varun gandhi ने सुल्तानपुर के विकास पर कभी ध्यान नहीं दिया और इसीलिए अब maneka gandhi पर हम भरोसा नहीं करना चाहते। वहीं इसका एक फायदा कांग्रेस पार्टी के संजय सिंह को हो सकता है, क्योंकि कांग्रेस पार्टी का गढ़ एक वक्त पर सुल्तानपुर था। सुल्तानपुर, रायबरेली और अमेठी, इन तीनों ही लोकसभा क्षेत्रों को लेकर जनता की जो राय है कांग्रेस पार्टी के लिए लगभग सेम रही है, लगभग एक जैसी रही है और फिलहाल कुछ ऐसा ही मिजाज सुल्तानपुर की जनता का हो गया है। यहाँ की जनता इस बार संजय सिंह जो कि कांग्रेसी प्रत्याशी हैं उन्हें मौका देने के मिजाज में पूरी तरह से दिखाई पड़ रही है। लोग एक बार फिर से कांग्रेस पार्टी को मौका देने के बारे में सोच रहे हैं और इस, इसकी पकड़ और भी ज्यादा मजबूत 9 मई से हो गई जब priyanka gandhi वाड्रा कांग्रेस महासचिव जो हैं वो सुल्तानपुर में आकर रैली करके गई हैं। हालांकि इससे पहले कांग्रेस अध्यक्ष rahul gandhi भी सुल्तानपुर आकर संजय सिंह के समर्थन में लोगों से वोट अपील कर चुके हैं। अब यहां पर आपको बताते हैं त्रिकोणीय मुकाबले की सच्चाई। यहां पर मुकाबला सिर्फ बीजेपी वर्सेस कांग्रेस नहीं है, यहां पर बीजेपी वर्सेस कांग्रेस वर्सेस गठबंधन भी है, क्योंकि गठबंधन की ओर से इस सीट पर टिकट दिया गया है चंद्रभद्र सिंह उर्फ सोनू सिंह को। बता दें आपको, सोनू सिंह जो हैं उनके पक्ष को भारी कर देती है सिर्फ एक ही बात कि वो यहाँ के लोकल हैं, वो सुल्तानपुर के ही रहने वाले हैं और ये जो चीज है ये जनता को उनके समर्थन में लाकर खड़ा कर देती है। चंद्रभद्र सिंह उर्फ सोनू सिंह को लेकर सुल्तानपुर की जनता कहती है, कांग्रेस पार्टी आएगी तो काम करेगी नहीं, maneka gandhi आएंगी तो वो काम करेंगी नहीं, तो क्यों ना अपने ही इलाके के प्रत्याशी को जिताया जाए, क्यों ना चंद्रभद्र सिंह को ही वोट दिया जाए, क्यों क्या क्यों ना सोनू सिंह को ही जिताया जाए। यानी कि सुल्तानपुर एक ऐसी लोकसभा सीट है जहां पर आप मुकाबला सिर्फ बीजेपी वर्सेस कांग्रेस का कहकर नहीं रुक सकते, यहां पर गठबंधन भी है, ये मुकाबला त्रिकोणीय है। और इन सब के बीच में आपको बता दें, रैलियां ताबड़तोड़ हुई हैं। बात चाहे आप कांग्रेस के स्टार प्रचारक हार्दिक पटेल की करें, बात आप यहां पर योगी आदित्यनाथ जो आए थे maneka gandhi के प्रचार में उनकी करें, या आप यहां पर बात अखिलेश यादव की करें, क्योंकि सुल्तानपुर पर गठबंधन के उम्मीदवार चंद्रभद्र सिंह के लिए रैली करने, प्रचार करने सपा प्रमुख आ चुके हैं, सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जो हैं अखिलेश यादव वो आ चुके हैं। तो सुल्तानपुर का मिजाज कुछ ऐसा है, यहां पर maneka gandhi पर लोग विश्वास करना नहीं चाहते, कांग्रेस पार्टी को वोट देने के बारे में जनता सोच रही है और कांग्रेस और बीजेपी दोनों को अगर साइडलाइन कर दिया जाए तो चंद्रभद्र सिंह पर विश्वास जगाने के लिए लोग पूरी तरह से तैयार हैं। तो ये था सुल्तानपुर की राजनीति का मिजाज। अब वक्त हो गया है आपसे विदा लेने का, दे दीजिए मुझे इजाजत। बाकी अपडेट्स के लिए spn9news को सब्सक्राइब करें।